बहुत स्वागत जय जोहार आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती और आप देख रहे हैं 36 गढ़ का सबसे फेवरेट बुलिटन और आज शुरुगात एक बड़ी खबर के साथ बीजापूर में नकसली एंकाउंटर में बड़ा अपडेट आ गया मुटबेड में 12 नकसली है कोब्रा है CRPF 1200 जवान समझ रहे हैं छोटी मोटी सेना समझ लीजिए 1200 जवान शामिल है सुबह 6 बजे से यह मुटभेट चल रही है खास बात यह इस एक बड़े नकसली लीडर की मौजूद्धी खबर थी इसमें चैतू हो सकता है तक्रीबन 40 लाग का इनाम इसमें जंगलूर इलाका लगता है पीडिया के जंगल में मुटभेड चल रही है और नकसल मुटभेड पर सीम विश्नुदेव साय का बयान आया सभी जवानों ने साहस का परिचय दिया मुटभेड में जवानों को बड़ी काम्याभी मिली बारह डेट बड़ी यानि नकसलीयों क परिश्चा और बरामद होने की जानकारी मिली है यह तमाम बातें सीम विश्नुदेव साय ने कहीं है और आज बीजापूर में गंगालूर एरिया में पीडिया थाना छेत्रक के अंतरगतिक नकसली मुटभेड में हमारे सेनिकों को भारी सफलता मिली है अब यह से मुडभेड समापत हो गया है और मुझे जो जानकारी है उसके नुसार बाराघड जेट बोड़ी मिले हैं दीजापूर सायोगी श्री ने प्सावे नहीं उसवक्त हमारे साथ जड़े हैं सीधा को श्री नेवाश के पास लेंगे क्या कुछ अपडेट उनके पास है उनसे अपने दर्शकू की लेते हैं श्रीनिवास के पास आपको लिए चलते हैं श्रीनिवास आपको नजर आ रहे होंगे श्रीनिवास चार महीने में तकरीबन 103 नक्सली धेर और इस लिहास से बीजापूर का जो ऑपरेशन है तकरीबन 1200 जवान यानि छोटी मोटी फोर्स का डिप्लॉयमेंट पूरा एक तरह से क्या अपडेट बड़े मावदियों की इलाके में होने की खबर जैसे ही सुरक्षा महकुमा को लगी इसके बाद एक आपरेशन लांच किया जाता है लगभग 1200 से अधिग जो सुरक्षा जवान मोर्चा में निकल जाते हैं सुकमा जिले के जवान हैं दंतेवारा के जिले के जवान हैं और बस्तर बटालियने यह सभी जवान जब बिजापुर की इलाके पीडिया जहां पर बड़े मावदियों की कबर सुरक्षा महकुमा को लगी ती जिसके बाद आपरेशन कल रात को तैयार कर लिया था और आज सुबह तरके उस इलाके में पहुंचके मावदियों पर बड़ा इलाका बीजापुर से लगबश सतर किलमेटर अंदर है तो जवानों की सुरस्चित वापस आने के भी कोशिच की जा रही है लगबश देर रात तक जवान पहुंचेंगे उसके बाद ही इस पश्ट होगा कि मारे गए मावदियों में कितने इनामी नक्सली है सुरक्षा ब करोड़ रुपए के इनामी नक्सली है और इसके अलावा वेला वेला के भी रहोने की खबर सुरक्षा महकबा को मिली ती जिसके बाद यह आपरेशन लांच किया क्योंकि बड़े मावदी ओधेदार होते तो सभावी के इनकी सुरक्षा में भी नक्सली मौजूद रहते है तो ऐसे में जवान और नक्सली के बीच में आज सुवह से लगातार मुड़ेड हो रही है जिसके बाद यह आपरेशन को आपी कुछ देर पहले ही खतम हुआ है अब आने इंतिजार है जो जवान है हमारे सुरक्षा जवान है जो बारा मावदी के देर डबावदी तो यह भी एक बड़ा ऑपरेशन कहा जा सकता है क्योंकि यह इस ऑपरेशन में बारा सो से अधिक जवान निकले थे और मावदीयों को टार्गेट किये थे मावदीयों में टॉप मोष्ट मावदी के हो जी खबर शुरक्षा महकों मग लगी थी जिसके बाद ऑपरेशन ला लगा था प्रोसीडिंग पर हाई कोट ने रोक लगा दी है बुपेश बगिल सरकार ने IPS जीपी सिंग के खिलाफ राजदरों का ये मामला बना था एंटी करप्षन ब्यूरों के शिकंजे में फसे जीपी सिंग पर पुलस ने राजदरों का केस दर्ज किया आरोप ये था क ब्लैकमेलिंग के से दिए करोणों की प्रापर्टी बनाने के आरूप लगे 30 अपरेल को 36 गल्ड पुलस के सीनिया IPS जीपी सिंग को C.A.T. से बड़ी रहात मिली थी और चार सब्ता में जीपी सिंग से जुड़े सभी मामलों को निप्टा कर उनकी बहली के आदेश दिये गए दिए कि ट्रिबुनल है जो आईएस IPS के मामले देखती है C.A.T. इधर आत्मानंद स्कूल को रिकर सीम ने बड़ा बयान दिया है पी एम श्री योजना से इसे जोड़ने से सीधा हलाब मिलेगा बच्चों को सीधा हलाब मिलेगा छात्रों को खास और परसों विधाय म मिलेंगी पी एम श्री योजना में स्कूल को परियाप्त फंड मिलेगा यह जवाब दिया है सीम विश्णुदेव साय ने जी ने पी एम श्री योजना लागू की है नई सिक्षा निति के तहट और उस स्कूल का जो भी पी एम श्री के अंतरगत आएगा उसका समुचित विकास के लिए मलब काफी परियाप्त फंड मिलेगा और नितित रुख से सिक्षा का गुणवत्ता और जो भी संसाधन है सब में मलब बढ़ोत्री हो दी हाँ प्रधानमंती जी ने पी एम श्री योजना और आत्मानंद स्कूल का नाम बदलने पर सियासत लगातार जा रही है कॉंग्रेस के संचार विभा के प्रमुक सुशील आनंद शुकला ने कहा है कि दसवी और बारहवी में मेरिट में आने वाले जादतर जो बच्चे हैं वो स्वामी आत्मानंद स्कूल से हैं उन्होंने सुशीन की सार्तक्ता अब दिखने लगी है बहुत ही खुशी का है कि बादमी और दसमी की प्रमुर्सुक ही में सट्र स्थी से भी अधिक बच्चे है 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 टॉपर भी सौमी आत्मानें इस्कूल के लाविए यह दूरहँ भणक है कि भाहरती जनता पायटी आओ शंखुचित मानसिक्ता में स्वामी आत्मानन्द इसकुल को बंद करना चाहरा है यह भारती जनता पारटी के अस्तर है कांगरेश्ग सरकारवादा शुरू किये गये स्वामी आत्मानन की सार्थक्ता अब दिखने लगी है कि बेहर जी खुशी का विश्य है कि बाहदवी और डसवी की प्रमण सुची में 17 законч też सबसे भी अधिक बच्चे स्वामि आत्मा नहीं मिंच्पूल के हैं और ईहार ही दूर्भाग के जनक है कि भारती जन्टा पाइटी शंकुचित मानसिक्त है में स्वामी आत्मानन दिश्कुल को बंद करना चाहा रही है, यह भारती जन्ता पार्टी के अस्तरहीन रादी नहीं है, स्वामी आत्मानन च्छतिस गड़ के महाद। कि फरजी मुटबेड है, फिर नकसलियों नहीं कह दिया कि सही ही था जब पूछे, थोड़ा समझना चाहिए, क्या हो रहा है समझना चाहिए, फिर बोलना चाहिए. काम के भी नहीं रहोगा। अगली जो खबर है वो आपको जगजोर कर रख देगी. सामाजिक ताने बाने पर इससे ज़्यादा बत्तर स्थिती आपने नहीं देखी होगी. मुंगेली में पती-पत्नी के जगड़े में तीन साल की एक मासूम बच्ची की जान चली गई. विवाद हुआ, जगड़ा हुआ, बहुत गुस्सा आया मा को, उसने अपनी तीन साल की बच्ची को जंगल में छोड़ दिया. तीन दिन बाद बच्ची की जंगल में लाश मिली. बताया यह जारा कि भूख प्यास से इस बच्ची की मौत हो गई. जंगल में छोड़ने के बाद माँ यह भूल गई थी के बच्ची को कहां छोड़ा. इसलिए वो बच्ची को ढूंड नहीं पाए. खास बात ही है कि बच्ची की माँ गाओं की सरपंज भी है. अचानक माँ टाइगर रिजर्व कि यह पूरी खटना है. कि बच्ची को छोड़ कर आकर आ गई है. उसके बाद घर में डारेक्टिप पहले नहीं आया था. चैला स्यादा को ले कर गया था. बच्ची ढूंड़ने के लिए. तो आधर उसके बाद गया उसके बाद दास्ता भूल गया हुँची. उसके बाद पुरन हमारे घर तुष खबर सूरजपुर से जहां एक परिवार को दहेज का दंश झेलना पड़ा यहां बिना दुलहन के बारात लोट गई. चार लाग दहेज को लेकर दोनों पक्षों में मार पीठ हुई. पिता कर्ज लेकर बेटी की शादी कर रहा था. इधर दोनों पक्षों ने मामले की शि विवाह रुकवाए हैं. पहला मामला तनौद गाउं का है. यहां बारात निकलने से पहले विभाग ने दबिश दी और पाया कि युवक की उम्र मातर 18 साल 8 महीने है. दूसरा मामला चौरा भाठा नवागर का युवक के विवाह को रुकवाए गया. बताय जा रहा कि बाल